98 प्लस दो बराबर अपार सफलता इसका क्या मतलब है? जब बात on passive की आती है तो इसका मतलब सब कुछ है क्यों? क्योंकि on passive को श्री एश मुफारेह द्वारा डिजाइन किया गया है और उनके बहु प्रतिभाशाली प्राद्योगी की कर्मियों द्वारा इंजीनियर किया गया है जो आपके लिए अंतिमस्तर तक काम कर चुके हैं अब on passive में किसी संस्थापक या सहयोगी को अपने व्यवसाय का विपढ़न करने, किसी को भरती करने, on passive उत्पात बेचने के लिए लोगों का पीछा करने की आवश्यक्ता नहीं होगी on passive श्री एश मुफारे और उनके कर्मचारियों ने आपके लिए अठाली प्रतिशत काम किया है फिर यह 100 प्रतिशत के बराबर नहीं है, उन 2 प्रतिशत लोगों का क्या हुआ? वह 2 प्रतिशत हिस्सा संस्थापकों और सहयोग्यों के लिए है, क्यों? क्योंकि यह उनका व्यवसाय है और उन्हें अपने व्यवसाय के प्रतिख जवाब देह मुना होगा श्री मुफारे है सभी जोखे मुठा रहे हैं उन्होंने इस व्यवसाय को सभी संस्थापकों और सहयोग्यों के लिए लाभदायक बनाने के लिए धन का निवेश किया है ताकि हम सभी के लिए यह एक सफल व्यवसाय बन सके लेकिन हमें प्रत्येक संस्थापक और सहयोगी को सफल बनाने के लिए कुछ करना होगा के लिए यातायात उपलब्ध कराना शामिल है तो वे आपके स्टोर में कैसे आएंगे उन्हें आपके स्टोर के अंदर आने के लिए आपको बंद दर्वाजा खोलना होगा ताकि कोई भी आपका सामान न चुरा सके आप ही एक मात्र व्यक्ति हैं जिसके पास दर्वाजा खो करना है जिने आपने उन लोगों को बेचा है जिने भवन के मालिक आपके स्टोर में लेकर आए थे और यदि आप अपने आसपडोस में अपने परिचित लोगों को बता दें कि दुकान आपकी है और जब भी आपको सामान की आवश्यक्ता हो तो वे आ जाएं यह साजह आपके स्टोर दो प्रतिशत बनाता है यही वह बात है जो श्री एश मुफारे संस्थापकों को ओन पैसिव में अपनी सफलता को अधिक्तम करने के लिए करने को कह रहे हैं श्री मुफारे हम सभी को बताएंगे कि प्रत्येक संस्थापक और सहयोगी को क्या करना चाहिए क केवल दो प्रतिशत और ठाली प्रतिशत नहीं।